नमस्कार, chanakya ias academy में आपका स्वागत है। एक देश जिसकी वृद्धि दर चार दशकों से अधिक समय से 9% की रही हो और अब वृद्धि दर 3% से भी कम हो जाए तो यह स्थिति वाकई चिंताजनक है। चिंता उस देश की तब और बढ़ जाती है जब वर्ल्ड बैंक के द्वारा 2022 से संबंधित GDP वृद्धि का अनुमान 2.8% बताया जाता है। आखिर यह देश कौन है? यह देश वैश्विक विनिर्माण का हब है और इस देश का नाम है चीन। अगर वृद्धि दर के पैमाने पर चीन की तुलना उसके एशिया प्रशांत पड़ोसियों के साथ करें तो एशिया प्रशांत पड़ोसियों की स्थिति काफी अच्छी है, क्योंकि उनका औसत वृद्धि दर 5.3% है। इसका मतलब है कि चीन के अपने पड़ोसियों की तुलना में आधी दर से बढ़ने का अनुमान है। अब सवाल यह उठता है कि आखिर चीन को इस स्थिति का सामना क्यों करना पड़ रहा है? तो इसका जवाब है कि इसके लिए चीन खुद जिम्मेवार है। कैसे, वह सुनिए। चीन को मंदी की ओर ले जाने वाले तीन महत्वपूर्ण कारक हैं। पहला, zero covid policy या शून्य कोविड नीति, दूसरा, हाउसिंग बबल या आवास संकट, और तीसरा, अमेरिका के साथ प्रतिद्वंदिता। बात करते हैं zero covid policy की। कोविड नाइन्टीन महामारी ने कई विनिर्माण या मैन्युफैक्चरिंग और शिपिंग फैसिलिटी को बंद कर दिया, जिससे 2020 की शुरुआत में सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुआ। zero covid policy ने लोगों को घर के अंदर रहने के लिए मजबूर किया, जिससे लोगों के रोजगार और उनकी आय पर असर पड़ा। अगस्त 2022 तक चीन के GDP में 10% का योगदान करने वाले कम से कम 20 शहर लॉकडाउन के अधीन थे। अब बात करते हैं हाउसिंग बबल की। पहले हम यह देखते हैं कि हाउसिंग सेक्टर का चीन में क्या महत्व है। हाउसिंग सेक्टर चीन की GDP का एक चौथाई हिस्सा है। अब अपने कर्ज को वापस पूरा ना करने में चीन की दूसरी सबसे बड़ी हाउसिंग फर्म एवरग्रांड ग्रुप की विफलता ने चीन में आवास संकट को काफी तेज कर दिया। इससे जुड़े हुए डेवलपर्स ने आधे बने इमारतों को छोड़ दिया। इस कंपनी के संस्थापकों ने अपने हिस्से को बेच दिए और वो समूह से भी बाहर निकल गए और घर खरीदारों को मॉर्गेज का भुगतान नहीं करने के लिए भी मजबूर किया। इस हाउसिंग लोन डिफॉल्ट से बैंकिंग संकट पैदा हो सकता है, क्योंकि बैंकों ने घरों के लिए 7.5 ट्रिलियन डॉलर या सभी बैंक ऋणों का एक चौथाई हिस्सा उधार दिया है। चीन के इस हाउसिंग बबल ने चीन के मध्यम वर्ग, जो पहले ही कोविड के नुकसान की स्थिति में है, को भी काफी प्रभावित किया है। अब बात करते हैं तीसरे कारक की, जो है अमेरिका के साथ प्रतिद्वंदिता की।
अगर ग्लोबल लेवल पर हम देखें तो चीन के इस बढ़ते प्रभाव को अमेरिका अपनी प्रौद्योगिकी और सैन्य वर्चस्व के लिए एक खतरे के रूप में देखता है। और देखे भी क्यों ना, क्योंकि 435 अरब डॉलर के निर्यात और 125 अरब डॉलर के आयात के साथ चीन का अमेरिका के साथ 310 अरब डॉलर का व्यापार अधिशेष या ट्रेड सरप्लस है। इसे प्रभावित करने के लिए अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चीन से होने वाले 250 अरब डॉलर के आयात पर उच्च आयात शुल्क लगाकर चीन के व्यापार को प्रभावित किया था। और वर्तमान अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन की सरकार ने नए अमेरिकी निर्यात नियंत्रण नियम से चीन के सुपर कंप्यूटर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उद्योग को कमजोर करने का काम किया। इस नई एक्सपोर्ट कंट्रोल रूल्स के अंतर्गत पिछले महीने अमेरिका ने चीन में सुपर कंप्यूटर को पावर देने वाले सेमीकंडक्टर से संबंधित इनपुट की सप्लाई पर प्रतिबंध लगा दिया था। अब जरा हम इस स्थिति को देखते हैं कि दुनिया ज्यादातर laptop, mobile phone, washing machine, refrigerator, कपड़े, खिलौने और घरेलू सामान चीन से खरीदती है। अगर चीन कम फोटोवोल्टिक सेल या इलेक्ट्रिक वाहन बैटरी की आपूर्ति करता है तो इससे ग्रीन एनर्जी की तरफ विश्व का जाना काफी महंगा हो जाएगा। चीन के बिना अमेरिका, यूरोपियन यूनियन और यहां तक कि भारत को हेल्थ इमरजेंसी का सामना करना पड़ सकता है। क्यों? इसलिए क्योंकि इसमें से हर एक देश चीन से एपीआई मतलब एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स का 70% खरीदता है। अब अगर चीन मंदी का सामना कर रहा है तो इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं? विश्लेषकों का यह कहना है कि इसके छह प्रभाव हो सकते हैं। चलिए एक एक कर इन प्रभावों की बात करते हैं। पहला, वस्तु और ऊर्जा की कीमतों में कमी हो सकती है। चीन के क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस और कोयले की खपत में कमी से दुनिया भर में ऊर्जा की कीमतें कम होंगी। क्रूड ऑयल की कीमतों में गिरावट को रोकने के लिए हो सकता है कि ओपेक उत्पादन में कटौती करे और क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस और कोयले की कम कीमतों से आयात बिल में भी कमी आएगी। अब बात करते हैं दूसरे प्रभाव की। दूसरा प्रभाव है सुपर कंप्यूटर की कीमतों में वृद्धि। पिछले छह महीनों में सुपर कंप्यूटर की कीमतों में 50% से ज़्यादा की बढ़ोतरी हुई है। इससे कार, लैपटॉप और इलेक्ट्रॉनिक्स की सभी चीज़ों की कीमतों में बढ़ोतरी होगी। इससे इन वस्तुओं की आपूर्ति में देरी और कीमतों के और बढ़ने की उम्मीद है। तीसरा प्रभाव, स्थानीय विनिर्माण को प्रोत्साहन। कोविड नाइन्टीन महामारी ने दुनिया को यह एहसास तो जरूर दिलाया कि विनिर्माण के मामले में पूरी तरह चीन पर निर्भर नहीं रहा जा सकता। Medicine, super computer, green energy और महत्वपूर्ण सामग्रियों के लिए चीन पर निर्भरता कम करने के लिए अमेरिका जैसे देश मेक इन अमेरिका कार्यक्रम में बिलियन डॉलर का निवेश कर रहे हैं। चौथा प्रभाव, उच्च अमेरिकी डॉलर ब्याज दरें।
चीन अमेरिकी ट्रेजरी बॉन्ड में अपने 3.2 ट्रिलियन डॉलर के भंडार से लगभग 1 ट्रिलियन डॉलर का निवेश करता है। निर्यात से कम आय होने पर चीन को ट्रेजरी बॉन्ड में कम निवेश करने के लिए मजबूर कर सकती है, जिससे यूएस फेड बॉन्ड को आकर्षक बनाने के लिए ब्याज दरों में वृद्धि करने को मजबूर हो सकते हैं। इसका मतलब होगा कि बाजार में डॉलर की कमी, जिससे अमेरिका और दुनिया में कम नए निवेश होंगे। पांचवा, कि भारत पर इसका क्या प्रभाव होगा। चीन की मंदी ने चीन को कम खरीदने और भारत को अधिक बेचने के लिए प्रेरित किया है। इस वर्ष के जनवरी से अगस्त के आंकड़े इस बात को साबित करते हैं। भारत के निर्यात में चीन की हिस्सेदारी जनवरी से अगस्त 2021 में 6.5% से घटकर जनवरी से अगस्त 2022 में 3.5% हो गई, जबकि भारत के आयात में हिस्सेदारी मोटे तौर पर 15% पर बना हुआ है। मंदी के कारण व्यापार घाटे में कोई कमी नहीं आई है। दूसरी तरफ चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी या रणनीति से भारत को लाभ होगा। आखिर ये चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी है क्या? तो चाइना प्लस वन एक रणनीति है जिसमें कंपनियां केवल चीन में निवेश करने से बचती हैं और अपने व्यवसायों को दूसरे देश में भी ले जाती हैं। हमें पता है कि पहले श्रम और उत्पादन की कम लागत और बढ़ते घरेलू उपभोक्ता बाजार के कारण चीन एक आकर्षक निवेश स्थान था। अब बात करते हैं छठे और अंतिम प्रभाव की, वह है चीन में शक्ति का संकेंद्रण, मतलब concentration of power. Xi Jinping तीसरी बार चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव के रूप में बने हुए हैं। चीनी राजनीति के शीर्ष पर xi jinping काफी मजबूत है। इससे यह होगा कि स्थानीय मुद्दों से निपटने में मदद मिल सकती है, लेकिन चीन हाई टेक्नोलॉजी आइटम्स पर अमेरिकी प्रतिबंधों से कैसे निपटता है, यह इस बात पर निर्भर करेगा कि एक इंडस्ट्रियल और मिलिट्री पावर के रूप में उसकी स्थिति कैसी है। तो इस वीडियो में हमने यह बात की कि चीन जो मौजूदा समय में स्लो डाउन की स्थिति का सामना कर रहा है, मतलब वहां पर एक मंदी की स्थिति बनी हुई है, तो चीन की मंदी की गिरफ्त में फंसने से उसका वैश्विक स्तर पर क्या असर पड़ सकता है और भारत पर उसका क्या सकारात्मक और नकारात्मक असर पड़ सकता है, यह हमने देखा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.